अस्सलाम वालेकुम लेजेंड्स, हम लोग Microsoft Word को डिस्कस कर रहे हैं। इंसर्ट के ऑप्शन में देख रहे थे, कुछ चीज़ें हमने देख ली थी और जो बाकी रिमेनिंग है वो हम देखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने सिखा दिया था कि आपको ये टेक्स्ट बॉक्स कैसे ऐड करना है या इसका क्या फंक्शन होता है, ठीक है। देन हम लोगों ने वर्ड आर्ट की बात कर ली थी। देन है Drop cap. Drop cap क्या होता है? Drop cap का मतलब ये होता है कि लाइक एज कोई भी पैराग्राफ है उसमें जब हम चैप्टर का स्टार्ट देखते हैं तो ये देखें यहाँ पे नीचे आपको स्ट्रक्चर नज़र आ रही है कि कोई भी एक वर्ड जो स्टार्टिंग होता है वो बड़ा लिख दिया जाता है, ठीक है। तो इसको हम देख लेते हैं कि ये क्या चीज़ है। ये देखें यहाँ पे हमारे पास मैंने कुछ चीज़ें लिख दी हैं। तो हमने क्या देखना है कि हमारे पास Drop cap क्या होता है। लाइक एज जो ये जो मैं लाइन है इसको सिलेक्ट कर देता हूँ और Drop cap पे क्लिक करता हूँ और ये देखें, ठीक है, जो आई फर्स्ट वाला लेटर है वो उसने उसको बड़ा कर दिया है। या ये देखें ये हमारे पास डिफरेंट स्टाइल्स होते हैं कि उसने आई कहाँ तक, और जब हम पैराग्राफ लिखेंगे तो उसमें ये ज़्यादा बेटर तौर पर दिखाएगा आपको कि ये सारी चीज़ें जो हैं ये किस तरह की गई हैं, ठीक है। तो आप इजीली यहाँ से देख सकते हैं कि किस तरह कोई भी एक पैराग्राफ का Drop cap को ऐड किया जाता है, ठीक है। लाइक एज ये एक लाइन मैंने लिखी हुई है तो जस्ट इसको मैं Drop cap पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे देखें पहला वर्ड लेटर बड़ा हो गया है। जब हम पैराग्राफ पे अप्लाई करेंगे तो ये और ज़्यादा ब्यूटीफुल लगेगा और पैराग्राफ अच्छा हो जाता है। समटाइम ऐसा होता है कि जो बुक्स होती हैं उनके चैप्टर का स्टार्टिंग में पहला वर्ड या कोई भी बुक होती है समटाइम उसके उसके लाइन का पहला वर्ड जो है वो बड़ा लिखा होता है ताकि ब्यूटीफुल दिख सके, ठीक है। या समटाइम कोड लैंग्वेज यूज़ करने के लिए भी वर्ड्स को बड़ा लिखा जाता है। देन हमारे पास है डेट and time, जो कि कल हम देख रहे थे बट ये स्किप हो गई थी। डेट and time का कैसे ऐड करना है, आपने सिंपली यहाँ पे टाइप करने बैठे हैं तो डेट and time को टाइप करने के लिए टाइम लगेगा, तो सिंपली आपने डेट and time पे क्लिक करना है और वो बता रहा है कि किस तरह का आपको डेट and time लिखना है। लाइक एज मैं जस्ट इस पर क्लिक करता हूँ और ओके प्रेस कर देता हूँ तो यहाँ पे खुद ब खुद ही डेट ऐड कर देगा, लाइक एज थर्सडे अगस्त 25 और 2022, ठीक है। तो इस तरह ये खुद ब खुद ही डेट को ऐड कर देगा। देन हमारे पास नेक्स्ट ऑप्शन है Equation का और Symbols का। कोई भी Equation या कोई भी सिंबल कैसे ऐड करना है या उसका क्या फंक्शन होते हैं, ये मोस्टली मैथमेटिशियंस के लिए है या कोई भी प्रोफेशन जो है वो इन चीज़ों को यूज़ कर सकता है। सबसे पहले तो आपने यहाँ पे Equation देख लेनी है कि जो आपकी मीन के आपको एग्जैक्ट Equation तो नहीं मिलेगी, लेकिन आप ये देख लें कि जो Equation होगी वो उसके रिलेटेड रिलेटेड कुछ ना कुछ मिल जाएगा, ठीक है। जैसे एरिया ऑफ सर्कल, अगर हमने इसको थोड़ा बहुत चेंज भी करना है तो हम इस Equation को जस्ट क्लिक करके ऐड कर लेंगे और थोड़ी बहुत जो चेंजेस हैं वो अपने हिसाब से कर लेंगे, ठीक है। बाकी ये जो कुछ थ्योरम्स वगैरह दिए हुए हैं, कुछ फार्मूलाज दिए हुए हैं जो कि नॉर्मली यूज़ होते हैं, ठीक है। जस्ट मैं इसको ऐड कर लेता हूँ, ठीक है। ये एक फार्मूला ऐड हो गया। अगर मुझे सेम टू सेम ऐसे नहीं रखना है, इसमें कोई चेंजेस वगैरह करनी है तो जस्ट आप यहाँ पे क्लिक करके आप इसमें से कुछ भी चेंजेस कर सकते हैं, ठीक है। जो आपने लाइक एज ये माइनस की जगह जगह हमने प्लस करना है तो आप प्लस भी कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपके लिए बहुत ही ईजी हो जाएंगी, ठीक है।
ये देखें, अगर मैंने यहाँ पे माइनस नहीं रहने देना है, मैंने माइनस को रिमूव करना है, मे बी ये कुछ और प्रॉब्लम हो रहा है, बट आप सिंपली यहाँ से क्लिक करके आप किसी भी टेक्स्ट को ऐड करना चाहें, रिमूव करना चाहें तो आप इजीली कर सकते हैं, ठीक है। Then हमारे पास नेक्स्ट ऑप्शन है Symbols को ऐड करने का। लाइक एज कोई कंपनी वगैरह होती है उसके ऊपर रजिस्टर्ड का ऑप्शन होता है, लाइक एज कुछ बीटा पाई वगैरह आपने ऐड करना हो, मैं यहाँ पे इसका थोड़ा Size इंक्रीज़ कर देता हूँ ताकि आप इजीली देख सको, ठीक है। तो ये जो है मैं इसको size near about sixteen to twenty five तक कर देता हूँ और मैं यहाँ पे आपको ऐड करके दिखाता हूँ कि कोई भी सिंबल जो है जब हम ऐड करते हैं तो किस तरह होती है। लाइक एज इस सिंबल को मैंने ऐड कर दिया और इस सिंबल को ऐड कर दिया, तो ये देखें किस तरह मैंने कोई भी सिंबल को ईजिली यहाँ पे ऐड कर लिया है, ठीक है। Then हमारे पास जो नेक्स्ट ऑप्शन है Page layout का, ये जो फर्स्ट थ्री वाले ऑप्शन है यही मेनली यूज़ होते हैं वर्ड में। जो नेक्स्ट वाले ऑप्शन हैं वो सम टाइम यूज़ होते हैं, सम टाइम यूज़ नहीं होते, ठीक है। लेकिन कुछ ऑप्शन होते हैं लाइक एज डिज़ाइन और फॉर्मेट वगैरह, वो भी हम देख लेंगे, डिस्कस कर लेंगे साथ साथ जब हम इन कोई भी प्रैक्टिस वाले सेशंस करेंगे, ठीक है। तो Page layout में क्या है कि सबसे पहले तो थीम कौन सा आपको चाहिए, किस तरह का आप थीम चाहते हैं। यहाँ पे आपको इजीली शो नहीं हो रहा होगा थीम का, बट यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ फ़ॉन्ट आपको चेंज करके दिखा रहा होगा, क्योंकि हमारे पास प्रॉपरली कोई भी चीज़ एक नहीं लिखी हुई, तो मैं कोई भी सिलेक्ट कर लेता हूँ इस तरह, ठीक है। तो यहाँ से आप कोई भी थीम, कलर, फ़ॉन्ट वगैरह चेंज कर सकते हैं, लेकिन हम इसको अभी नहीं देखेंगे, ठीक है। जब इसकी ज़रूरत होगी तो इसको हम मज़ीद डिस्कस कर लेंगे, लेकिन मोस्टली हम होम के बटन से फ़ॉन्ट वगैरह यहाँ से सिलेक्ट करते हैं और कलर वगैरह यहाँ से सिलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। अगर बैकग्राउंड कलर चेंज करना है या पेज का पूरा का पूरा ही कलर चेंज करना है तो वो चीज़ें यहाँ से हो जाती हैं पेज कवर से, ठीक है। तो हम पेज का कवर वगैरह यानी होल पेज जो है वो चेंज ईजिली कर सकते हैं, ठीक है। बैकग्राउंड को अगर हमने चेंज करना हो तो लाइक एज पिंकिश कलर हो गया और इसके अलावा कोई भी और कलर, ठीक है। जब ये हम इस स्टेप पर पहुँचते हैं तो इसको हम मज़ीद देख लेंगे। लेकिन then हमारे पास ऑप्शन है Margins का, तो आपने मार्जिन किस तरह सेलेक्ट करना है वो पूछ रहा है कि हमने जो नॉर्मली रूटीन वाइज एक बुक होती है उसके स्टार्टिंग में कुछ एरिया जो है वो खाली होता है और जो एंड पर कुछ एरिया खाली होता है तो वो Margins होते हैं, ठीक है। तो लाइक एज वो पूछ रहा है कि आपको नैरो मार्जिन चाहिए, आपको अभी ये देखें ये साइडों पे थोड़ी थोड़ी जगह बचाई हुई है, ठीक है। अगर Margins को नॉर्मल वाइड वाइड मार्जिन कर देंगे तो ये देखें बिल्कुल सेंटर में इसने लिख दिया है। मतलब ये है कि आपने पेज का मार्जिन कैसे सिलेक्ट करना है, ठीक है। Then हमारे पास ऑप्शन है Orientation का। Orientation का मतलब ये होता है कि पोर्ट्रेट फॉर्म में लिखना है या लैंडस्केप। लैंडस्केप का मतलब ये होता है कि कुछ रिसाले वगैरह होते हैं वो इस तरह लॉन्ग लिखे, यानी पेज को लंबी साइड पे रख कर लिखे जाते हैं, और कुछ जो हमारे पास पोर्ट्रेट फॉर्म में होते हैं, ये नॉर्मली जो पेज होता है ये हमारे पास पोर्ट्रेट फॉर्म में होता है। अगर इस पेज को 90 डिग्री पर रोटेट कर दें तो ये पेज कुछ इस तरह हो जाएगा, ठीक है। और हम इस इस तरफ ऐसे लिखेंगे लाइंस को, ठीक है, तो वो लैंडस्केप होता है। आप यहाँ पे इजीली देख सकते हैं, ठीक है। Then हमारे पास Size का ऑप्शन है, कितना बड़ा आपको Size चाहिए पेज का, ठीक है। Then हमारे पास Columns हैं, ठीक है। Columns का मतलब ये होता है जैसे अखबारों में लिखा होता है कि जो हमारे पास एक टेक्स्ट होता है, इस तरह अभी ये एक कॉलम बन गया, यहाँ पे दूसरा बन जाएगा, फिर तीसरा बन जाएगा। तो आप यहाँ से अखबारों की तरह Columns में लेफ़्ट राइट के हिसाब से लिख सकते हैं। लाइक एज ये जो है हमारे पास लेफ़्ट साइड पे कुछ लिखा हुआ है और राइट साइड पे ये वाला, ठीक है। तो जैसे अखबार में लिखा होता है ये सारा कुछ वैसे ही है, ठीक है। तो देखते हैं हम नेक्स्ट वीडियोज़ में क्या सीखते हैं। आज के लिए इतना ही। Thank you legends, अल्लाह हाफिज़।